नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ड्वाइस पाक हिंदी के एक नए वीडियो में लक्षरी SUV निर्माता कमपनी जीप इंडिया ने अपनी नई जीप कमपास फेसलिफ्ट को भारती बाजार में लॉंच कर दिया है कमपनी ने इस SUV को 16,99,000 रुपए एक शुरूम की शुरूम की शुरूती कीमत पर पेश किया है आपको बता दें कि कमपनी ने इस SUV की बुकिंग पहले ही शुरू कर दी है और आने वाली दो फरवरी 2021 से इस कार की टेस्ट ट्राइब और डिलिवरी भी शुरू होने वाली है कमपनी ने नई जीप कमपास फेसलिफ्ट को चार्ट ट्रिम और 11 वेरिंट में उतारा है इसके साथ ही इसमें इसमें नई एलिडी हैडलाइट्स, इंटीग्रेटट एलिडी डियारल्स, हनी कॉम इंसर्ट के साथ अपडेटेटेट सेवन स्लेट ग्रिल, नया फ्रंट बंपर, फॉक्स किट प्लेट और नई फॉग लाइट हाउजिंग के साथ एक नया एर डैम द इसके साथ ही इसमें कंपनी की यू कनेक्ट फाइब तकनीक दी गई है, इसके स्टीरिंग वील को भी नया डिजाइन दिया गया है और जीप की बैजिंग को होरिजोंटल स्टिप में रखा गया है, सुरक्षा के लिहाज से इसमें 6 एर बैक्स, ABS, EBD, ESC, Hill Decent Control, Panic Brake Assist, Ready Alert Braking Electronic Roll Mitigation, Brake Lock Differential, Rainy Brake Support, Select Terrain 4X4 System, Automatic Headlamp और Rain Sensing Wiper जैसे कई अनी फीचर्स दिये गए हैं जीप कमपास फेसलिफ्ट को दो इंजिन विकल्प में पेश किया गया है, इसमें पहला 1.4 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजिन है, जो 161 बहपी की पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉक परदान करता है, वहीं दूसरा 2.0 लीटर का BS6 डीजल इंजिन है, जो 170 बहपी की और 350 न्यूटन मीटर का टॉक परदान करता है, इन दोरों इंजिनों के साथ 7-speed DCT, 6-speed automatic और 6-speed manual gearbox का विकल्प दिया गया है, कमपनी ने इसे कुल 7 color option में पेश किया है, तो कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो, अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो आटो जगत से लाइक, शेयर और सबस्क्राइब करें और बने रहें ज्वाइस पाक हिंदी के साथ।